हेलो दोस्तों, study Manor में आपका स्वागत है। तो दोस्तों एक और वीडियो लेकर आ चुका हूँ आप लोगों के लिए, जिस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं गूगल के डेवलपर प्रोग्राम के बारे में, जिस प्रोग्राम पे अगर आप लोग पार्टिसिपेट करते हो तो आप लोग ना ही केवल कैश प्राइस जीत सकते हो, इसके अलावा भी आप लोग गुडीज, स्वैग्स ये सब भी आप लोग जीत सकते हो और आप लोग को सर्टिफिकेट भी मिलेगा और गूगल की तरफ से आप लोग को मेंटरशिप भी प्रोवाइड किया जाएगा। तो ये बहुत ही अच्छा प्रोग्राम है, आप लोग इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हो और इस प्रोग्राम के बारे में आज हम पूरा डिटेल्स में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहे। और दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब बटन पर जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर जाकर प्रेस कीजिए, ताकि जब भी हमारा कोई नया वीडियो आए तो आपको भी नोटिफिकेशन मिलता रहे। और इसके अलावा भी आप लोग हमारे study Manor के Facebook पेज और Telegram अकाउंट के ग्रुप पे भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड किया जाएगा, वहाँ से आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। तो दोस्तों गूगल डेवलपर्स द्वारा 2022 के Solution Challenge के नाम से एक चैलेंज ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, जिसमें यूनाइटेड नेशंस के जो 17 Sustainable Development Goals है उसमें आप लोग को सोल्यूशन आप लोग को देना है। तो इसमें आप लोग को क्या क्या चीज़ करना है सब कुछ हम लोग आज डिटेल्स में डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो में पूरा बिना स्किप किए देखें। और इसका रजिस्ट्रेशन का लास्ट डेट है मार्च 31, तो इससे पहले आप लोग रजिस्टर ज़रूर कीजिए और अपना सोल्यूशन सबमिट ज़रूर कीजिए। तो अगर आप लोग यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करके आते हैं, टॉप 50 टीम्स को टी शर्ट, सर्टिफिकेट और गूगल की तरफ से मेंटरशिप दिया जाएगा और जो टॉप 10 फाइनलिस्ट रहेंगे उनको 1000 डॉलर्स कैश प्राइस मिलने वाला है। इसके अलावा भी उनको स्वैग, सर्टिफिकेट, मेंटरशिप मिलेगा गूगल की तरफ से और अदर फीचर्स जैसे गूगल डेवलपर्स के डेमो डे, लाइव स्ट्रीम, ये सब उनको मिलने वाला है। और टॉप 3 के जो विनर्स रहने वाले हैं उनको 3000 डॉलर का कैश प्राइस मिलने वाला है, स्वैग्स मिलेगा, सर्टिफिकेट मिलेगा, गूगल की तरफ से मेंटरशिप भी दिया जाएगा और उनको भी गूगल डेवलपर्स की तरफ से ब्लॉग और डेमो डे लाइव स्ट्रीम मिलने वाला है। अच्छा, तो यूनाइटेड नेशंस के 17 Sustainable Development Goals क्या है ये आप यहाँ पे देख सकते हो। जैसे पहला है no poverty, no hunger, good health, quality education, gender equality, clean water and sanitation, renewable energy, good jobs and economic growth, industry, innovation and infrastructure, reduced inequalities, sustainable cities and communities, responsible consumption, climate action, life below water, life on land, peace and justice, partnership for the goals. इन सब का आप लोग को सोल्यूशन सबमिट करना पड़ेगा। इसके बाद अगर आप लोग यहाँ पे ऊपर स्क्रॉल करके आते हैं, यहाँ पे अगर आप लोग टाइमलाइन पे जाते हैं तो यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस आप देख सकते हो। स्टेप में सबसे पहले तो आप लोग को Google Developer Student Club आप लोग को ज्वाइन करना पड़ेगा। इसके बाद आपको टीम फॉर्म करना है और फिर रजिस्टर करना है। और इसके बाद आप लोग को ऊपर दिए गए 17 Sustainable Development Goal से कोई भी एक आप लोग को चूज़ करना है। इसके बाद उसका सॉल्यूशन आप लोग को आइडेंटिफाई करना है, आप लोग को यूज़र इंटरफेस डिज़ाइन करना है, फिर आप लोग को बैक एंड टेक्नोलॉजी डिज़ाइन करना है और आपका जो सोल्यूशन है उसको सबसे पहले टेस्ट करना पड़ेगा। इसके बाद ही जाके आप लोगों को इसको रिकॉर्ड करना है और आपका सोल्यूशन को सबमिट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे वही चीज़ बताया गया है और यहाँ पे सबमिशन फॉर्म आप लोग देख सकते हो कि मार्च 15 को ओपन होने वाला है और इससे पहले आप लोग अपना सोल्यूशन को रेडी रखिएगा। और इवोल्यूशन क्राइटेरिया में आप यहाँ पे देख सकते हो इम्पैक्ट में 60 पॉइंट्स, टेक्नोलॉजी पे 40 पॉइंट्स आप लोग को मिलने वाले हैं। इसके बाद अगर आप लोग नीचे स्क्रॉल करके आते हैं तो यहाँ पे आप डिसीजन टाइमलाइन पे देख सकते हो लेट अप्रैल पे क्या क्या चीज़ होने वाला है, मई पे क्या होगा, जून जुलाई में सब कुछ यहाँ पे आप देख सकते हो। कब फाइनलिस्ट अनाउंस किया जाएगा, मेंटरिंग टॉप 50 टीम्स कब होने वाला है, टॉप 50 टीम्स कब सिलेक्ट होंगे, सब कुछ यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। अच्छा, यहाँ पे और एक चीज़ है कि अगर आप लोग का कोई गूगल डेवलपर स्टूडेंट क्लब नहीं है तो आप लोग यहाँ से भी आप लोग चूज़ कर सकते हो, जिसके लिए सबसे पहले यहाँ पे आप लोग क्लिक कीजिए। इसके बाद अगर आप लोग नीचे यहाँ पे स्क्रॉल करके आते हैं तो यहाँ पे सबसे पहले आप लोग को एशिया रीजन सिलेक्ट करना है। यहाँ से कोई भी कॉलेज आप लोग यहाँ पे चूज़ कर सकते हो और आप अपना टीम फॉर्म कर सकते हो, तभी जाके आप लोग यहाँ पे पार्टिसिपेट कर पाओगे गूगल डेवलपर के यहाँ पे जो Solution Challenge है उसमें आप लोग पार्टिसिपेट कर पाओगे। तो इस चैलेंज के बारे में आप अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करें और हो सके वो लोग इंटरेस्टेड हो इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए। और वीडियो कैसा लगा आप नीचे कमेंट सेक्शन में भी ज़रूर बताएं। और अगर आप लोगों ने अभी भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पर जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।